अगर कि विल्भ आजा लियुक्त राटनी उपया है। गर्मौलनेंग फ्रेंट्स एकजीमा और द०्धर टाल श लोग इसको आलर्जी सम्गेशेँ तो मैं आपको डिफरेंशियप करता हूं कि यह है तो एकजीमा और एलर्जी में क्या रिफरास है। सब्सक्राइब कि आपकी बाडी की इंक सानी की बाडी किसी बी चीज के साथ अरची को पैदा दें पर गती है बच्चों में कॉमन है जिसको गटापिक एक्जीमा गोते हैं, डायबिक पेशन्स में एक्जीमा होता है, हाउसोल्ड चीजें जैसे डिटरजेंट पाउडर है, सोपस है, इनसे अलर्जी में बहुत कॉमन है, उसके बाद बैदर से, संब्ली से, जिसको एक्टिनिक डर्माड कहते हैं, तो अलग अलग कारण है जिससे एक्जीमा हो सकता है, और ये एलर्जी से बिल्कुल डिफरेंट है, होता गया है, आपके बाड़ी में एलर्जी पैदा हुई किसी कारण से, वो बाड़ी की सर्कुलेशन में आई, बलड को फैट किया, बलड से आगे दातों जो हो है, वो हिस्सा अलर्जी के सेल से एफेक्टिड है, उसमें अग्जीमा हो गया, तो नेस्ट और बाड़ी का एफट होगा है, क्योंकि जो एक खराब चैल, डिजीज सेल, अग्जीमा का सेल आपके बाड़ी में बन गया है, उसमें जो दूसरा सेल पनाना है, वो डिजीज ही अपर दोबारा के हो जाता है उसका कारण नहीं है कि जब तक डीप प्रोडेल एक्जीमा के टॉक्षिंस को बहार नहीं निगा ज़ते हैं वो बाहर बाहर एक्जीमा करता है हर एक बोड़ई होदे इडिफर्ट बोड़ई है उसमें डिफरेन रिशयो आपके बाद्पित कर्फ़ की ए और आपके सात उत्वूव के दोके हैं आपके जो ईसमें इन फस़ना इंस इतmenoive की एक रिश्यो होती है बोड़ी के बेस्ट अगर बाहर ना निकले, वो अंदर रहें, टॉक्सिन बनने शुरूर होते हैं, तो बोड़ीज प्यादा करते हैं, जैसे एक्जीमा हुआ। Climatory factors, weather, आपकी diet, आपका काम, ये काफी चीज़ें important हैं आपके एक्जीमा कोठी करने और एक्जीमा होने के इसी चीज़ें फ्रूज करता है, तो बार-बार अगर वो डीजल या कुछ द्रीज उसके कॉंटेक्ट में आती है, तो वो स्किन को पेनिटेट करते हैं, वहाँ डिजीज को प्यादा करती है, अगर बार-बार ये होगा तो वो एक ब्यानिक एक्जीमा का उप भी ले सकता तो इसके लिए प्रकॉशन हैं, आपको अगर कोई चीज ऐलर्जी करती है, तो उसकी आप अगर प्रकॉशन देंगे तो ये एक्जीमा में पहला नहीं, बच्चों में बहुत कॉमन देखा है, जिसको उनके टॉपलीक एक्जीमा लेते हैं, जैसे कंट्रीज जिन में काफी करती है, जैसे कि भर जाए आप हम आप भर थाहिए जिए बच्चों में पराइक एलर्जन्स को प्रमोडर करती है, और पूरी कवर्शन होने चुरूब आजाता है, अगर बॉडी की अच्छी तरह से तो बॉड़ी को वाँश प्रॉपर किया जाए, और उसकी कीश चेर प् करें इसको ठीट करें को फिर नियुद करें तो यह बिल्कुल ठीप हो सकती है अब इसकी टीटमेंट क्या है कैसे हम ट्रिट करते हैं जय को कहां तक पहुंचा हुआ है, वह डिजीज, वह टॉक्सिंस कहां तक है फैट की इमून है, अगर आपकी तीसरी दाप्डू में, जिसको बोलते हैं, अगर वह टॉक्सिंस वहां पर है, तो थोड़ा डिफिकल हो जाता है, चौथी लेर में और डिफिकल, पांच में में और शि जीज़ को ठीक होना है, तो इसका मैंसेजम कैसे करते हैं, आपकी बॉली के ज़र ठावरी चेक अप और टूटल हिस्ट्री से हमें इस पता लग जाता है कि कौन सी लेर में जाके ये सेंटम्स पहला होना है, अगर वो सेंटम्स आपकी थर्ड यार के हैं, इसका मुंतब फिफ्ट लीर में हैं जितना ठीक होता हैं असके साहला जाओ जाओ और जादा तरह आपकरेजे खराग हैं, इसमें हम एक्सटरमंट और इंटर na दोर तरह की के अपर कि करते हैं हैं, ticket की इंटर पारेज़ के निकले हैं, इनकोा में घृक्रिद अटेज़ निकलेंट इसकि जो आपके डीप रूटेड टॉक्सिंस बढ़े हैं, उनको बाहर निखालते हैं और एक्सटरनल ही हम अड़ाने वाले क्रीम, लोशन, पॉल्स और एक्सटरनली स्किम को नुश करता है, जो सुपरफिशली आपके डिजीज है, उसको ख़तम करता है और इंटरनल फेक्टर्ज में जो ब्लग-Purified medicines है, जो एलर्जी और एक्जीमा को खतम करने ओली medicines है, ऐसे बहुत से ही होग हैं जो बाड़िं में एक्जीमा और एलर्जी तो लोगो को खतम कर सकते हैं कौने केसिज और एक्जीमा हमारे पास इतने केसिज हैं जिनको हमने केवल और केवल और केवल अर्मेटिक मेटिसें से ट्रिट सक्सेस्फुल किया है क्या है झाल झाल